हेलो एब्रिवन, वेल्कम टू सक्सद दितराय अकेडमी 23 अप्रैल 2023 के डैनिक जागरान के राष्टी संस्क्राण को आज की इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो चड़ी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर जो सबसे मेन हेडिंग बनाई गई है निउस पेपर के द्वारा वो है महिलाओं की भागेदारी से संबंदित न्यूस जो की सैन सेवा में अब पुरिसों के बराबर महिलाओं को भी सैन भागेदारी का मौका दिया जा रहा है और उनकी पोस्टिंग उसी हिसाब से की जाएगी देखिए युद्ध मोर्चे पर जल्द सेना की लड़ाकु जो कमान है वो थामती नजर आएंगी इसी महिने जो चन्याई के ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी जिसे ओटिये बोला जाता है प्रसिक्षण हासिल करने के बाद आटिलरी याने की तोप खाना रेजिमेंट के महिला अपसरों का पहला बैच पास आउट करेगा सेन इद्दुकोशल और रणीति का संपूर्ण प्रसिक्षण पूरा करने वाली इन महिला सेन अपसरों को सेना जल्दी बॉर्डर के अग्रिम मोर्चे पर तैनात करेगा अब यह सब देखे कवायत पूरी इसलिए हो रही है क्योंकि बहुत समय बहुत लंबे समय से यह मांग हो रही थी कि जो सेना में लेंगिक असमानता है उसको समात किया जाए यानि महिलाओं को भी उचे पदों पर पहुँचाया जाए उनकी भागेदारी को बढ़ाया जाए उनकी तैनाती ऐसी जगों पर की जाए जहां अभी तक उनकी तैनाती को नजर अंदाज किय जाता था तो इन सब बातों को लेकर लेंगिक समानता के द्रश्टी कोण को ध्यान में रखते हुए ये अब जो न्यूज है वो आ गई है OTA के बारे में भी आपको पता चल गया Officers Training Academy तो OTA जो चेन्नाई में है 29 अप्रैल को artillery batch में सामिल महिला सेन अधिकारी प्रसिक्षन पूरा कर लेंगी इन महिला अधिकारियों को सेना जल्दी front line artillery regiment में तैनात करेगी भारतिय सेना के इतिहास में पहला मौका होगा जब महिला अपसरों को अगरी मोर्चे पर तैनात किये जाने वाले लड़ाकू regiment का हिस्सा बनाते हुए उन्हें कमान सौंपी जाएगी देगी सेना में जो महिलाओं की बराबरी का मौका देने का मुद्दा चल रहा था उसके उद्देश से महिला अधिकारियों को पुरुस के जो समकक्ष या बराबर आप कहा सकते हैं अब इस थाई commission मिलना सुरू हो गया इसकी वज़ा से जो महिला सेने अधिकारी हैं वो भी सेना में पुरुसों की तरह समान चुनोतियां नेतरत की भूमी का निभाने के लिए तयार हो रही हैं अब इसमें operational, intelligence, logistics वो प्रसासनिक पहलूँ के सभी दरश्टी कौन पर महिला अधिकारियों को कमांड की चुनोतियों के लिए तयार रहने के लिए एक विसेस senior command course भी आय जिला अधिकारियों की बढ़ती संख्या के लिए प्रतिसपरदा भी बढ़ती जा रही है चलिए अब next news पर आते हैं next news है कि पाकिस्तान के इसारे पर रचा गया था पुंच में सैन निवाहन पर हमले का सड्यंद्र तो यह पुंच जिले में जो सैन निवाहन पर आतंकी हम किया गया था जलन प्रदार्ट से किया गया था तो यह सब बातें अब यह निकल कर आ रही है कि जो पूरा जो साजिस थी वह पाकिस्तान की तरफ से रची गई थी और खास तोर पर गुलाम जो जम्मू कश्मीर है उसमें रची गई थी इसका mastermind था रफीक नाइक आतंकी सं स्टिक्स फ्रंट जैसे कई आतंकी संगठनों को मदद मुहया कराई है इसके बाद आतंकियों ने हमले को अंजाम दिया रफीक नाइक पुंच के नक्का मजहारी गाओं का रहने वाला है रफीक पहले पुंच और राजवरी जिले में सक्री था वर्स दोजाट छे और साथ के बीच हुआ सुरक्षा बलों से बचने के लिए सीमा पार कर गुलाम कश्मीर में जाकर चला गया था चलिए नेक्स्ट नीउस पर आते हैं और नेक्स्ट नीउस है कि चीन से सटे देश के पहले गाओं तक अब 4G सेवाओं को भी उपलब्द कराया जाएगा देखिए अर 4G मोबाइल टेलिफोन केनेक्टिविटी सुरू हो जाएगी चीन सीमा से लगते देश के पहले गाओं तक 4G नेटवर्क की सुविधा सामरिक रूप से बहुत महत्यपोर मानी जा सकती है खासतोर पर ऐसे दौर में जब चीन के साथ संबंद भारत के अच्छे नहीं चल रह की है लेकिन कोई पुक्ता रिजल्ट इसका निकल कर नहीं आ रहा है हाला कि तनाव की स्थि अभी भी बनी हुई है अगर हम केंद्री संचार मंत्री जो है हमारे अश्वनी वैशनों और कानून मंत्री किरन रिजिज्जुने सनीवार को एक समाहरों में वहां 4G सेवा के लि में 2600 से अधिक मोबाइल टावर याने 4G टावर स्थापित करने की योजना को मंजूरी दे दी है जिस तरीके से भारत में आप जानते होंगे कि 5G सेवा सुरू हो गई है और इसमें दो टेलीकॉम सेक्टर जो है प्रमुक भूमिका निभा रहे हैं एक है जियो टेलीकॉम और दूसरा है एरटेल तो इसमें सबसे ज्यादा जो एरिया कवर कर रहा है वो जीयो कर रहा है इसमें अगर हम न्यूस की देखें तो जो आकड़े हैं दूर संचार विभाग के उसके हिसाब से 5G सेवा के लिए 82,509 साइट्स की स्थापना की जा चुकी है एरटेल की वो राश्टी राजधानी में की गई है चलिए नेक्ष्ट न्यूस पर आते हैं नेक्ष्ट न्यूस है कि बरी करने का फैसला पलटते वक्त सजा पर अलग से सुनवाई करे अपीलिय कोर्ट अब देखिए जो सुप्रीम कोर्ट ने इसमें स्टेट्मेंट दिया है कि जब अभियुक्त को बरी किये जाने के फैसले को अपीलिय अदालत पलट देती है तो अपीलिय अदालत को सजा पर अलग से सुनवाई करनी चाहिए ये बहुत बड़ी न्यूस मानी जा सकती है सुप्रीम कोर्ट ने CRPC की धारा 235-2 के प्रावधानों का हवाला देते हुए कहा क अभियुक्त को दोसी ठेराय जाने पर कोर्ट का दायत तो है कि वह दी जाने वाली सजा पर अभियुक्तों को सुने इसलिए ट्रायल कोर्ट अभियुक्त को दोसी ठेराय जाने के बाद दोनों पक्षों को सजा पर बहस के लिए बुलाती है और सजा पर सुनवाई करती है स जो अभ्यूक्त है को सुनवाई का मौका देने के का यह जो सिध्धान्त है उन मामलों में भी लागू होगा जहां पीलिये अदालत द्वारा सजा सुनाई जाती है चलिए नेक्श न्यूज है कि PSLV C55 रॉकेट से सिंगापूर के दो उपग्र लॉंच देखे भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के ध्रुविये उपग्र प्रचेपन यान याने PSLV C55 ने सनिवार को सिंगापूर के दो उपग्र हों टेलियोस 2 और लियूम लाइट 4 को सफलता पूर्व कक्षा में स्थापित किया है सतीज धमन अंतरिक्ष केंद्र से दो पहर दो बचकर 19 मिनट पर PSLV C55 रॉकेट से रॉकेट ने उडान भरी और दोनों उपग्रहों को निर्धारित कक्षा में स्थापित कर दिया गया इस प्रक्षेपन के साथ ही इसरो के विज्ञानियों ने PSLV रॉकेट के चौथे चरण का उपयोग करते हुए कक्षा में विज्ञानी प्रयोग सुरू किया PSLV C55 रॉकेट द्वारा सिंगापुर के दो उपग्रहों टेली ओएस 2 और लिूमलाइट 4 को कक्षा में इस्थापित करने के तुरंत बात कज्ञानिगों ने इसके द्वारा ले जाए गया उकरणों के जरिये विज्ञानी सोध प्रयोग करने के लिए PSLV Orbital Experiment Module 2 का उपयोग perform के रूप में किया है Next News है कि हंगामे के बीच तमिलनाडु में फैक्टरी संसोधन बिलपास हो गया है तेकि काम के घंटों को 8 से 12 किये जाने वाले विध्यक का कड़ा विरोध हुआ है तमिलनाडु की दलित पार्टी और द्रमुक सरकार की सहयोगी विदुथ लाई चिरुथिगल कच्ची यानि की VC के काम के घंटों को 8 से 12 किये जाने वाले विध्यक का कड़ा विरोध किया है सनीवार को विधान सबा में द्रमुक सरकार फैक्टरी अधिनियम 1948 के प्रावधानों में फेर बदल करने के मकसद से जैसे ही संसोधन विध्यक प्रस्तुत किया अन्ना द्रमुक MDM के माकपा भागपा और भाचपा ने इसका विरोध सुरू कर दिया बाचपा के सदस्यों ने जम कर हंगामा किया बाद में कॉंग्रेस ने भी वौक आउट कर दिया भारी विरोध और हंगामे के बावजूद द्रमुक सरकार ने फैक्टरी संसोधन विध्यक 1948 को विधान सबा में पारित करा दिया वी सीके के संस्थापक नीता ने इस संसोधन विध्यक का विरोध करते हुए कहा कि ये बिल मझदूर कल्यान नीतियों के खिलाफ है द्रमुक सरकार मझदूर विरोधी पार्टी है उन्होंने कहा कि माई दिवस ने मझदूरों को 8 घंटे के काम का अधिकार दिया है जिसे द्रमुक सरकार छीन रही है उसके बाद next news है कि उड़ीसा के भूवनेश्वर में होगा नीली करांती का आगाज खेती से जुड़े नए आयामों के बीच भारत से समुद्री शैवाल की खेती को बल मिल सकता है इस से रोजगार और आय में बढ़ुत्री होगी तटिये राज उड़ीसा की राजधानी भूवनेश्वर से दैनिक जागरां कीट विस्विद्याले और भूवनेश्वर सिटी नॉलेज इनोवेशन क्लस्टर फांडेशन मिलकर दब्लू रेवलूशन की सुरुवात करने वा नीली क्रांटी में सक्रिय चेटान के निर्मान को भी बल दिया जाएगा जिससे चक्रवात जैसे आप दाओं को कम किया जा सकेगा चलिए नेक्स्ट नीउस पर आते हैं नेक्स्ट न्यूज है बिजनेस पेज से और इसमें हमारे लिए एक ही न्यूज है कि भारत के साथ व्यापारिक समझोते के लिए होड़ देगे भारत की जो इस्तती है व्यापारिक दरश्टी कौन से वो मजबूत होती जा रही है जिस तरीके से भारत कई देशों के साथ पाना जा सकता है और इसके साथ ये भारत के पडोसी, देश और अफ्रीका के भी कई देश, भारत के साथ व्यापार का जाता करना चाहते हैं समझ किया जा सकता है लेकिन कुछ चुनाओतिया भी हैं जिनको ध्यान पर रखकर कार आगे बढ़ाया जा रहा है जो हमारे वानिच्ज मंत्री है प्यूश गोईल उन्होंने एक स्टेट्मेंट दिया कि भारत के सामने इस समय इतने प्रस्ताव हैं कि जो वित्त जिनको वानिच्ज मंत्राले के जो अधिकारी है वो इस टाइम रात रात भरकार कर रहे हैं उन्हें अपने काम के घंटों को बढ़ाना पड़ रहा है इतना वर्कलोड आ गया है तो यह कहने का मतलब है कि भारत जो है वो व्यापार के चेतर में मजबूत इस्ति में बन रहा है भारती बाजार के आकार एवं विकास की गती को देखते हुए दुनिया के कई देश भारत के साथ व्यापारिक समझोता करना चाते हैं हाला कि सरकार इस दिसा में कोई जल्दबाजी नहीं करना चाती है पहले से ही यूरोपी यूनियन ब्रिटेन और कनाडा के साथ व्यापार पर कई दौर की बाचित हो चुकी है और इस साल तक तीनों के साथ व्यापार समझोते होने की उमीद है साथ ही 20 लाख करोन डॉलर से अधिक के बाजार में भारतिय वस्तूओं को पहुशाएं बिना सुल्क के या कम सुल्क के साथ आएंगी इसका फाइदा भारत के रोजगार परक सेक्टर में होने की उमीद है EU की अर्थवयोस्ता का आकार 16.6 करोन डॉलर, ब्रिटन का 2.23 लाख करोन डॉलर और कनाड़ा की अर्थवयोस्ता का आकार 2.2 लाख करोन डॉलर का है हाली में नई विदेश व्यापार निती की खोष्णा के दौरन वानिज और द्योग मंत्री प्यूश गोईल ने कहा कि हमारे साथ कई देश व्यापार समझवता करना चाहते हैं और इसके लिए बाची सुरू करना चाहते हैं इस सिती ऐसी हो गई है कि वानिज विवाग के अधिकारियों को कई सिफ्ट में काम करना पड़ रहा है। रूस, बांगलादेश, सिरलंका, आफरीका के कई देश, भुटान, यूएई से सटे कई अन्य देश भारत के साथ व्यापार समझवता करना चाहते हैं। दो दिन पहले भारत Thailand Joint Trade Committee की 17 साल के बाद आमने सामने बैठक हुई और दोनों देशों के बीच व्यापार के लिए नए उत्पादों की पहचान और समुद्री उत्पाद मान्स और पोर्ट्री के व्यापार में आने वाली बाधाओं को दूर करने के लिए सहमती बनी है। नेक्स्ट पेज है इंटरनेशनल पेज इंटरनेशनल पेज पर पहली न्यूज है भारत केरी कॉम बैठक में व्यापार वह आपसी सहयोग बढ़ाने पर चर्चक की गई है। विदेश मंत्री कावमिनौज स्मित के साथ चौथी भारत केरी कॉम बैठक की अधिक्च सह अधिक्चता की। इस दौरान दोनों देशों के बीच अतंकवाद जल्वाई परिवरतन व्यापार समेत अन्य मुद्दों पर भी बाचीत की गई है। केरीबियन कम्यूनिटी केरीकॉम एक अंतर सरकारी संगठन है जो पूरे अमेरिका और अटलांटिक महासागर के 15 सदस्त देशों का एक राजनीतिक और आर्थिक संग है। विदेश मंत्री जो जै संकर ने सुकरवार को सुरी नाम के विदेश मंत्री अलबर्ट रामदीन के साथ मुलाकात कर गोयाना पनामा कोलंबिया और डोमिनिक रिपब्लिक की नौ दिवसिये यातरा की सुरुआत की थी। विदेश मंत्री ने जमाइका के विदेश मंत्री कौमिनौज स्मित को गोयाना आमंतरन के लिए धर्निवाद दिया, उन्होंने केरिबियन देशों सूरिनाम सेंट किट्स एंड नेबिस, सेंट लुईसा, सेंट विंसेट एंड ग्रिनाडेंस ये सब देश हैं, बारवाडोस इस तरिनाद एंड टबैको के समकचों के विचारों के लिए उनकी सरहना की है, नेक्स नीज़ें, अमेरिका इस वर्स दस लाख भारतियों को देगा वीजा, तो काफी समय से अमेरिका वीजा का इंदिजार कर रहे है, भारतियों को जल्द वीजा मिल सकता है, या मिलेगा, इस वर्स 10 लाक भारतीयों को वीज़ा जारी किया जा सकता है वीज़ा के कारवें प्रात्मिक्ता के आधार पर तेजी लाए जा रही है यह जानकारी अमेरिका के दच्छन मद्दे एशिया के सहायक विदेश मंत्री डोनाल लू ने भी है उन्हों का कि भारतियों को वीजा दिये जाने के कारे को तेच कर दिया गया है इनमें H1B और L वीजा सामिल है जो भारत के IT पेशेवरों की सबसे अधिक मांग में सामिल है H1B वीजा एक गैर अप्रवासी वीजा है जो अमेरिकी तकनीकी कमपनियों को अपने यहां विदेशी कर्मचारियों की न्युक्ती की अनुमती देता है इसके साथ ही अमेरिका में पढ़ाई किये जाने वाले चात्रों में भारत दुनिया में दूसरे नंबर पर है लू ने कहा कि अमेरिकी प्रसासन इन गर्मियों में कॉलेज सुरू होने से पूर वीजा जारी करने के लिए प्रतिबद्ध है सुडान से जल्द घर लोट सकेंगे दूसरे देश के नागरिक प्रमुक मुहम्मद हमदान दौगोला उर्फ हमेदती के संघर्ष विराम के अस्वासन के बाद आया है सेना और RSF ने सहित रूप से ईद पर सुकुरुआर से तीन दिन का संघर्ष विराम का अयलान किया है संघर्ष विराम के दौरान विदेशी नागरिकों की सुरक्षित निकासी के लिए हवाई अड़ों को खुला जा सकेगा सुडान की सेना की और से सनीवार को कहा गया कि अमेरिका समेत अन्य देश आगामी कुछ घंटों में अपने नागरिकों को खार्तूं में सुरक्षित बाहर निकाल लेंगे सेना ने बताया है कि सौधी अरब के नागरिकों को पोल्ट सुडान की ओर से पहले ही बाहर निकाला जा चुका है तो ये आज का 23 अप्रैल 2023 का दैनिक जागरान का राष्टिय संस्क्रण था I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक को शेयर कर दीजीगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद